अस्सलाम cricket से cricket तक पे आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं फराज, मेरे साथ मौजूद है सऊद। आज हम preview करेंगे Pakistan और इंडिया की टीम की और Pakistan टीम की बेस्ट पॉसिबल playing11 भी बनाएंगे और हम बात करेंगे mcg के weather की कि वहाँ से weather की क्या अपडेट आ रही है और हम बात करेंगे Afghanistan और इंग्लैंड के मैच की जो कि बिल्कुल ही फीका मैच हुआ।
हम्म फीका मैच हुआ।
ठीक है, इस हवाले से बात करेंगे। उससे पहले cricket से cricket तक को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसे ही हम वीडियो पोस्ट करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए।
देखोगे तो ज़रूर।
तो फिर सऊद भाई क्या कहते हो, सबसे पहले तो हम weather पे बात करते हैं क्योंकि weather अच्छा होगा तो मैच होगा।
weather अच्छा होगा तो मैच होगा।
गुड न्यूज़ आ रही है, कल <clears throat> पूरे दिन Melbourne में सनशाइन है, धूप नहीं निकल रही, पर बारिश के जैसे पहले चांस बता रहे थे अब उतने चांसेस नहीं हैं।
धूप नहीं निकलेगी, बस धूप नहीं निकल रही कल। कल पूरा दिन बारिश नहीं है, एक परसेंट भी चांस नहीं है पूरा दिन, लेकिन सात बजे के बाद हल्की फुल्की बारिश है,
मैच का कुछ हिस्सा ज़रूर मुतासिर होगा बारिश से, हो सकता है।
हो सकता है। हम्म ज़्यादा से ज़्यादा दोनों टीम के पाँच पाँच ओवर कट हो सकते हैं, इससे ज़्यादा तवक्को हम नहीं रखते कि होंगे। बारिश हल्की फुल्की होगी, मैच आधे घंटे के लिए रुक सकता है या एक घंटे के लिए, बिल्कुल भी ना रुके।
ख्वाहिश तो ये कि बिल्कुल भी ना रुके, जैसे आज मैच ना रुके।
लेकिन हम weather को देख के बात कर रहे हैं, बाकी जो अल्लाह चाहता है वही होता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बारिश पे तो किसी का भी इख्तियार नहीं है, जब चाहे धूप में भी बारिश हो जाती है।
हम्म आज के दोनों मैचों में बारिश थी लेकिन नहीं हुई,
आज का मैच तो जो पहला मैच था न्यूजीलैंड, उसका तो कोई, उसमें तो विदाउट बॉल मैच अबेंडेंट की अपडेट थी, पर पूरा मैच हुआ और न्यूजीलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हराया भी।
उसमें तो पूरा डूबता हुआ नजर आ रहा था, बस ऑस्ट्रेलिया को हारना था, नसीब। हम्म
चलो weather की तरफ से तो अच्छी अपडेट आ रही है, बाकी weather पर हम सुबह भी नज़र रखेंगे, करंट सिचुएशन क्या होगी weather की अपडेट हम देते रहेंगे।
सुबह भी रखेंगे ज़रूर।
उससे पहले हम बात करते हैं Pakistan की बेस्ट playing11 क्या हो सकती है अगेंस्ट इंडिया, आपकी नज़र में क्या हो सकती है?
क्या हो सकती है? बाबर रिजवान, शान मकसूद, देखो फ़खर का हमें झटका लगा है
फ़खर ज़मान तो रूल आउट हो गए हैं वर्ल्ड कप के स्टार्ट के दो मैचेस से, पहला हफ्ता वो पहला हफ्ता वर्ल्ड कप का वो मिस कर रहे हैं,
दो मैचेस अभी तक जो खबर आई है मिस कर रहे हैं। तीसरा मैच वो खेल सकते हैं और शायद ना भी खेले, लेकिन Pakistan की जो कल playing11 हो सकती है ना, बाबर रिजवान, ठीक है, बाबर रिजवान ओपनिंग ही करे तो ज़्यादा बेहतर है अगेंस्ट इंडिया के और ऑस्ट्रेलिया की पिचों पे तो बेहतर है ये।
खेल सकते हैं ओपनर, बिल्कुल बिल्कुल
मैं ये समझता हूँ बाबर रिजवान ओपन करेंगे ना, जो ऑस्ट्रेलिया की पिच डिमांड कर रही है वो बाबर रिजवान बेस्ट कर लेंगे और कोई हमारा प्लेयर नहीं कर सकता इतना।
बेस्ट कर लेंगे, सही कहते हैं।
शान मकसूद, हैदर अली, इफ्तिखार अहमद, शादाब खान, मोहम्मद नवाज़, ये तो आपके है।
ठीक है, आसिफ अली,
आसिफ अली और हारिस रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी और नसीम शाह, ये आपकी playing11 है कल की।
इसमें हैदर अली को कहाँ खिलाओगे आप
हैदर अली नंबर चार पे खेलेगा कल, इफ्तिखार से पहले खेलेगा आपका।
इफ्तिखार से पहले? देखें अगर इफ्तिखार से पहले उसे खिला रहे हैं ना हैदर अली को, तो हैदर अली को उस रूल पता होना चाहिए, उन्हें अपनी पता होना चाहिए कि उनका इस टीम में क्या रोल है, उनको जाके क्या करना है।
क्या रोल है?
उनको अगर हम बोलेंगे ना कि एंकरिंग करें तो वो एंकरिंग नहीं कर पाएंगे।
नहीं, उनका रूल ये है सिर्फ दस बॉलों पे वो बीस पच्चीस रन बना दे और वापसी आ जाए। वो जब आएंगे ना, जाहिर सी बात है हम उम्मीद करते हैं दस ओवर के बाद ही आए वो।
बिल्कुल ही आए।
हमारी दो विकेट अगर गिरती है तो दस ओवर के बाद गिरे, चाहे हम चेजिंग पे जाए या पहले बैटिंग करें, तो वो दस ओवर के बाद ही आए।
और शान मसूद से मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा उम्मीद है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के ग्राउंड पे ना जो शॉर्ट्स बॉल आती हैं, शान मसूद बहुत पुल पुल शॉट अच्छा मारते हैं और बॉल का पिकअप उनका बहुत अच्छा है।
शान मकसूद अच्छा पुल करते हैं,
टेक्निकली साउंड बहुत अच्छे प्लेयर है।
बहुत अच्छे है।
मुझे तो शान मसूद से परफॉर्म किया।
ऑस्ट्रेलिया की पिचों पे उन्होंने परफॉर्मेंस भी किया हुआ है टेस्ट मैच में।
मुझे बाबर और रिजवान के बाद ना Pakistan की टीम में सबसे ज़्यादा शान मसूद पे ट्रस्ट है बैटिंग में, ये Pakistan को स्टेबिलिटी देंगे।
कल आपको मैं बता दूं, कल बाबर डे और शान मकसूद डे।
और रिजवान
रिजवान कल कुछ इतना ख़ास नहीं कर पाएंगे, आपको मायूस करेंगे कल।
नहीं, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, चाहते
अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन दिल में आ रही है बात कि मायूस कर सकते हैं ये।
अगर टॉस जीते Pakistan तो क्या करना चाहिए पहले?
अगर टॉस जीते पहले बैटिंग करना चाहिए,
पर Pakistan का डिफेंसिव अप्रोच है, वही टॉस अगर जीत जाते हैं बॉलिंग ही करेंगे।
तो बॉलिंग ही करेंगे वो,
पर मैं तो चाहता हूँ कि इंडिया टॉस जीते और Pakistan को पहले बैटिंग दे दे। आज आज जैसे Afghanistan ने बिल्कुल स्मॉल टारगेट इंग्लैंड जैसी टीम को फंसा दिया 113 रन पे, तो भाई 150 रन होता वहाँ पे इंग्लैंड के लिए, तो इंग्लैंड के लिए नाको चने चबवा देता Afghanistan.
बैटिंग दे दे, बहुत होता है। सही बात है, 160 बना दिया Pakistan ने, समझो फेवरेट हो गई।
पाक फेवरेट हो गई। Pakistan को पहले टॉस जीत के बैटिंग करनी चाहिए इंडिया के खिलाफ, क्योंकि बहुत बड़ा मैच है। बड़े मैच में अगर रन पड़ जाए ना तो फिर चेस करने का कहते हैं कि फाइनल सेमीफाइनल और Pakistan इंडिया का मैच फाइनल सेमीफाइनल से कम नहीं होता।
बहुत मुश्किल है।
ऐसे मैचेस में पहले टॉस जीतो और बैटिंग करो।
हम्म बैटिंग करो।
दुबई था, दुबई की स्टोरी एक अलग थी।
हमारे हाथ में थी पिच, देखो हमें पता था हम किस वक्त क्या कर लेंगे क्या नहीं। ये है बहुत अलग पिच, यहाँ पे आपको नहीं पता कि आप क्या कर सकते हो क्या नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। बॉलिंग में क्या कहते हो Pakistan की तरफ से? शाहीन, हारिस और
कल जो है शाहीन शाह अफरीदी आपको मायूस नहीं करेंगे इंशाअल्लाह, यही उम्मीद है। और हारिस रऊफ, कल नसीम शाह पिट सकते हैं।
गौतम गंभीर ने Pakistan की बॉलिंग से बचने का कहा है कि Pakistan की बॉलिंग से आप जितना बच के चलोगे आपके लिए मैच में उतनी आसानी होगी।
ये इतिहास में पहली दफ़ा हो रहा है कि इंडियन प्लेयर जो है वो Pakistan की तारीफ़ कर रहे हैं इस बार।
बिल्कुल नहीं, वाकई में हमारी टीम इस बार बहुत ज़्यादा बेस्ट टीम है। और गौतम गंभीर ने जो कहा है ना, मुझे लग, मैं उनसे एग्री करता हूँ।
बस
उन्होंने जो कहा है Pakistan का जो वीक लिंक है ना, उनका मिडल ऑर्डर और बैटिंग है। अगर हम ऊपर से बाबर आजम और रिजवान को आउट कर देते हैं ना तो मैच हमारे हाथ में आया था, फिर हमें संभल के चलना पड़ेगा उनके तीन फास्ट बॉलरों से।
बस बाबर और रिजवान को पकड़ लेते ना बस, तीन फास्ट बॉलरों से।
बोले पूरे वर्ल्ड में अभी जितने भी फास्ट बॉलर चल रहे हैं उनमें एक ऑस्ट्रेलिया के पास है एक डेढ़ सौ की स्पीड मारने वाला, एक इंग्लैंड के पास है डेढ़ सौ की स्पीड मारने वाला।
हम्म। बस।
Pakistan के पास तीनों पेसर ऐसे हैं जो डेढ़ सौ की स्पीड मारते हैं और वहाँ पे बहुत मुश्किल क्रिएट कर सकते हैं।
तीनों है। हम्म।
एग्री करता हूँ मैं भी।
आज हुआ है। हम्म।
और जैसे उन्होंने ये भी कहा कि इंडिया के के राहुल, विराट कोहली, rohitsharma, सूर्या कुमार यादव, ये ऊपर से ये चार और Pakistan के तीन फास्ट बॉलर। अच्छा मुकाबला होगा, पर जहां वीक लिंक मैच में नजर आ रहा है ना वो Pakistan का नजर आ रहा है।
टीम तो देखो बराबर की है दोनों की।
बर
आपको क्या लगता है कल इंडिया की playing11 क्या होगी?
इंडिया की playing11 एक दो डिबेट है, कार्तिक इस पे, ऋषभ पंत पे, फिर भी हम बताते चले बताते चले के एल राहुल, rohitsharma ओपनिंग करेंगे और इंडिया की तरफ से विराट कोहली आएंगे, फिर सूर्या कुमार यादव आएंगे, दिनेश कार्तिक या ऋषभ पंत इन दोनों में से एक खेलेगा।
कार्तिक खेलेगा कल, विराट कोहली नंबर तीन, फिर सूर्य कुमार। अगर दिनेश कार्तिक खेलेंगे तो हार्दिक पांड्या पहले आएंगे,
हाँ, अगर दिनेश कार्तिक खेलेंगे playing11 में तो पहले हार्दिक पांड्या आएंगे, फिर उसके बाद
वो आएंगे हार्दिक पांड्या।
हार्दिक पांड्या नहीं
दिनेश कार्तिक खेलेंगे तो हार्दिक पांड्या पहले आएंगे, ऋषभ पंत खेलेंगे तो वो पहले आएंगे।
आएंगे, ऋषभ पंत आएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद अक्षर पटेल आ जाएंगे, अक्षर पटेल को खिलाएंगे वो, ठीक है।
अक्षर पटेल खेलेंगे, हाँ।
अब उनमें जो शामी को खिलाएंगे,
यूज शामी तो देखो खेलेगा, भुवी भी खेलेगा आपका।
भुवी भी खेलेगा, और अक्षर पटेल को, इस हर्षल पटेल को जो लेफ्ट आर्मर है हमारे हसन अली Pakistan के, <laughs> अर्शदीप सिंह सॉरी, हर्षल पटेल को नहीं चांस नहीं दिया जाएगा क्योंकि बहुत उन्होंने रिसेंटली बहुत सारे रन्स कंसीड किए, तो जो हर्षल पटेल है उन पे नज़र रखी जा रही है।
अक्षर पटेल, हम्म हम्म। हसन अली, अर्शदीप सिंह, हर्षल पटेल को दिया जाएगा।
इंडिया का जो पेस बॉलिंग हो सकता है, यूजी चहल, अक्षर पटेल, भुवनेश्वर कुमार और मोहम्मद शमी, ये इनका बॉलिंग अटैक होगा।
और यूजी चहल तो खेलेंगे फाइनल। शामी,
पांच तो पांच बॉलर खिलाएंगे ना वो,
हाँ, अर्शदीप सिंह। हार्दिक पांड्या को तो आप भूल गए ना, हार्दिक पांड्या भी है।
तो हार्दिक पांड्या बैटिंग ऑलराउंडर में काउंट करते हैं वो,
मतलब आप ये समझे ऑस्ट्रेलिया के पिच वो उनके पास चार फास्ट बॉलर होंगे और दो स्पिनर, छह बॉलर से उतरेगा कल इंडिया।
दो स्पिनर। Pakistan के पास भी इससे ज़्यादा ऑप्शन है तकरीबन, कि
Pakistan के पास सिर्फ जो ऑप्शन होंगे ना तीन फास्ट बॉलर के होंगे, बाकी स्पिनर के।
तीन फास्ट बॉलर के ऑप्शन होंगे Pakistan के पास, तीन स्पिनर के ऑप्शन होंगे। और हमारे लिए एक बेस्ट विशेष ये हैं, हमारे इफ्तिखार बहुत अच्छी बॉलिंग करके दे रहे हैं, अगर वो विकेट नहीं ले रहे तो रन भी नहीं दे रहे हैं।
लेकिन ऑस्ट्रेलिया के पिच पे नहीं कर पाएंगे वो, शदाब अच्छा करेंगे।
नहीं वो तो कप्तान अगर खुदा ना खास्ता हमारा कोई फास्ट बॉलर पिटता है तो वो चेक कर सकते हैं।
हाँ जाहिर सी बात है। नसीम शाह पे मुझे डाउट है, बाकी देखते हैं।
चलो फिर हम बात करते हैं आज जो मैच खेला गया Afghanistan और इंग्लैंड का।
हम्म।
Afghanistan ने पहले बैटिंग करते हुए 113 रन बनाए, जिसमें कि बैटिंग क्लैप्सेस थे उनके, और सैम करन ने बहुत ही अच्छी बॉलिंग की।
देखिए हम अपने अपने व्यूवर्स को बार बार बता रहे हैं कि चेस करना बहुत मुश्किल है, इतना छोटा टारगेट और इतनी छोटी टीम इंग्लैंड के आगे क्या है, कुछ भी नहीं है ये टीम, ठीक है।
जब इंग्लैंड जैसी टीम क्लैप्स कर सकती है ना रन चेस करने में और फंस सकती है, तो Pakistan तो की तो बैटिंग लाइनअप वैसे ही नहीं है। Pakistan का जो मेन है ना वो बॉलिंग है। Pakistan को अपनी बॉलिंग पे रिलाई करना चाहिए और पहले बैटिंग करे और रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी बॉलरों पे डालें।
बॉलिंग है
अगर आप रिस्पॉ बिल्कुल बैटिंग मैच जितवाती है, बॉलिंग टूर्नामेंट जितवाते हैं, तो इस पे नज़र रखनी पड़ेगी।
भाई, बॉलिंग से आपका टूर्नामेंट जीता जाता है ना, टूर्नामेंट जितवाती है।
अब पाकि जो Pakistan के कप्तान है और इंडिया की जो कप्तान है उनके सामने टॉस, बैट फर्स्ट, रन लगाएं स्कोर बोर्ड पे और सामने टीम को प्रेशर में लें।
हम्म। बिल्कुल।
अगर हम बात करें 112 रन पे ऑल आउट हो गई Afghanistan की टीम।
मुझे ऐसा कल जो भी टॉस जीतेगा ना वो इंडिया टॉस जीता तो वो पहले बैटिंग ही करेगा,
नहीं, दोनों कप्तान में से जो भी टॉस जीतेगा बॉलिंग करेगा, देख लीजिएगा।
क्योंकि प्रेशर मैच होगा, जाहिर सी बात है पहली बॉल से जो प्रेशर पड़ता है ना, सेकंड इनिंग में इतना प्रेशर नहीं रहता। पहली बॉल जब लोगों का क्राउड का शोर होता है, हर लिहाज से शोर होता है, तो शायद मैं यहाँ भी ये भी समझता हूँ कि पावर प्ले में तीन चार विकेट देने से बेहतर है कि अगर Pakistan टॉस जीते तो पहले बॉलिंग ही कर लें, क्योंकि बहुत प्रेशर होगा कल।
नहीं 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 सऊद कैसे भी ना कैसे करके 150 पे तो हम पहुंच ही जाएंगे, मुझे इतना तो पता है।
चलो इंशाअल्लाह उम्मीद है
हमारा मिडिल ऑर्डर फॉर्म में नहीं है माना, पर इतना भी नहीं है कि हम बाबर और रिजवान के आउट होने के बाद 150 भी ना कर सकें।
कर लेंगे इंशाअल्लाह। और तैयारी है, प्रैक्टिस है, अच्छी है।
कर लेंगे इंशाल्लाह, देखेंगे। चले हम चलते चलते Afghanistan और इंग्लैंड की मैच की अपडेट दे दें। 112 रन पे Afghanistan की टीम ऑल आउट हुई, जिसमें से इब्राहिम ज़ादरान ने 32 बॉलों में 32 बनाए, जिसको, जिसके बारे में मैंने लास्ट वीडियो में अपडेट किया था कि ये ओडीआई का प्लेयर है, टी ट्वेंटी में खेल रहा है, टेक्निकली बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, स्टाइलिश प्लेयर है।
हम्म।
वनडे में इस टीम की प्लेयर की जगह बनती है, पर इसको टी ट्वेंटी में खिला रहे हैं। 32 बॉलों पे 32 इब्राहिम ज़ादरान ने बनाए, उस्मान गनी ने 30 पे 30 बनाए, नजीबुल्लाह ज़ादरान ने 11 पे 13 और रहमानुल्लाह गुरबाज जो कि आज खेल रहे थे, पिछले मैच में अपडेट आ रही थी कि वो इंजर्ड हो गए, पर thank God वो इंजर्ड नहीं हुए, उन्होंने 9 बॉलों पे बनाए 10 रन। अगर हम बात करें बॉलिंग की, सैम करन ने 3 ओवर 4 बॉलों पे 10 रन देके 5 खिलाड़ी को आउट किया।
पांच विकेट लिए, सोलह डॉट बॉलें किए उन्होंने।
बेन स्टोक्स अच्छी निक में नजर आए, 4 ओवर में 19 रन देके 2 खिलाड़ी को आउट किया। और मार्क, मार्क वुड ने भी 2 विकेट ली, दो चार ओवर में 23 रन देके।
हम्म।
फिर जब जवाब में इंग्लैंड की टीम बैटिंग करने आई तो कोई उम्मीद नहीं कर रहा था कि इतना स्लो स्टार्ट होगा।
इतना स्लो स्टार्ट होगा,
स्लो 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 करते करते उन्होंने रन चेस किया, तकरीबन 11 बॉल पहले उन्होंने रन चेस किया।
लेकिन उन्होंने रन रेट अच्छा नहीं किया अपना।
लियाम लिविंगस्टन अपनी लह में चल रहे थे, उन्होंने रन अपने स्ट्राइक रेट को नीचे नहीं दिया, उन्होंने 21 बॉलों पे 29 बनाए।
हम्म।
और एलेक्स हेल्स 20 पे 19, जॉस बटलर जिनसे हम उम्मीद करते हैं कि ये आएंगे और ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे, उन्होंने 18 बॉलों पे 18 बनाए।
ताबड़तोड़
डेविड मलान ने 30 बॉलों पे 18 बनाए।
तीस बॉलों पे अट्ठारह ओडीआई।
अगर देखा जाए तो ये जो मैच इतना क्लोज आया ये डेविड मलान की वजह से ही आया।
डेविड पिच स्लो थी यार आज,
पिच स्लो नहीं थी, Afghanistan के स्पिनरों ने बॉलिंग बहुत अच्छी करी।
इस बॉलिंग अच्छी की है और
मैं Afghanistan के स्पिनर को एक चीज़ का क्रेडिट दूंगा, दुनिया की कैसी पिच क्यों ना हो उनके स्पिनर बॉलिंग करते हैं।
बॉलिंग करते हैं।
मोहम्मद नबी ने 3 ओवर में 16 रन देके एक खिलाड़ी को आउट किया। राशिद खान ने 4 में सत-, 17 एक विकेट और मुजीबुर रहमान ने 4 ओवर में 22 एक रन एक विकेट ली। और फरीद जिनका आसिफ अली से टकराव हो गया।
हम्म पड़ा हुआ था।